गले का डिजाइन बनाने के लिए सबसे पहले हमें सूट के कपड़े में पीछे की साइड में ऐसे बाकरम को चिपका देना है। बाकरम की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं। बाकरम की लंबाई 11 इंच और इसकी चौड़ाई साढ़े तेरह इंच है। अब हम इसे बीच में से ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर हल्का सा गोल शेप में लाइन अप करेंगे। ये देखिए, ऐसे लाइन अप करना है आपको हल्का सा गोल शेप में। अब यहाँ से हम कट कर लेंगे। ऐसे कट करने के बाद अब हम सूट के कपड़े को ओपन करेंगे। अब हम इसे बीच में से ऐसे फोल्ड करेंगे। अच्छे से इसे फोल्ड कर लेना है। दोनों साइड का कपड़ा आपका सेम साइज में होना चाहिए। अब हमें यहाँ पर ऐसे ही साढ़े पाँच इंच की लंबाई पे टिक लगानी है। तो ये देखिए, ऐसे साढ़े पाँच इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। उसके बगल में हमें एक और टिक लगाना है। तो हम साढ़े आठ इंच की लंबाई नापकर यहाँ पे टिक लगाएंगे और स्केल की सहायता से इसे लाइन अप करेंगे। तो आपको ऐसे लाइन अप करना है। अब दूसरे वाले लाइन को लाइन अप कर लेंगे। अब हम कपड़े को ओपन करेंगे। ये देखिए, ऐसे इसे आपको ओपन करते हुए अब हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड कर लेना है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हम हल्के हल्के हाथों से कपड़े के ऊपर ऐसे हल्का हल्का थपथपा देंगे, जिससे हमारा एक साइड का लाइन दूसरे साइड में ऐसे छप जाएगा। तो ये देखिए, परफेक्ट शेप में हमारा दोनों साइड में लाइन अप हो चला है, लेकिन हम इसे और थोड़ा सा डार्क कर लेंगे। ये देखिए, इतना है हमारा दूसरे साइड का लाइन। जितना हमारा पहले वाला साइड में उतना ही हमें दूसरे वाले साइड में भी ऐसे लाइन अप कर देना है। अब हमें बीच में यहाँ पे लाइन अप करना है, तो इसके लिए हम यहाँ पर नौ इंच की लंबाई पे टिक लगाकर एक बराबर में लाइन अप कर लेंगे। अब जो हमने लाइन अप किया है वहाँ से हमें कपड़े को फोल्ड करना है ऐसे। अब हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। तो ये देखिए, कपड़े को फोल्ड करके हमें इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेनी है। जहाँ तक हमने लाइन अप किया है वहाँ तक हमें सिलाई चलानी है। अब दूसरे वाले लाइन पे हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और सेम स्टेप को फॉलो करते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। जहाँ तक हमने लाइन अप किया है बिल्कुल वहीं तक हमें सिलाई चलानी है। इसी तरीके से हमें सारे लाइन के ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हमें इसमें डिज़ाइन बनाने के लिए एक छोटा सा बाकरम लेना है।
बाकरम की लंबाई साढ़े सात इंच और इसकी चौड़ाई दस इंच है। अब हम बाकरम को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ से गले की चौड़ाई नापेंगे तो गले की चौड़ाई हमें तीन इंच लेनी है। गले की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन मैंने पाँच इंच लिया है। तो पाँच इंच की लंबाई पे ऐसे टिक लगाने के बाद अब हम स्केल की सहायता से ऐसे लाइन अप करेंगे। इस साइड में भी लाइन अप कर लेंगे। अब हमें इसके कोने की साइड में एक इंच दो पॉइंट पे ऐसे टिक लगाना है। ये देखिए, एक इंच दो पॉइंट पे हमने टिक लगाया है और इसे हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप करके हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब हमें यहाँ से इसकी कटिंग कर लेनी है। गोल शेप वाले डिजाइन के बगल में हमें ऐसे कट करना है एक्स्ट्रा बकरम को। हमें इस गोल शेप वाले डिजाइन को इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देना है। अब गले के डिजाइन को हम डिजाइन के ऊपर ऐसे लगाएंगे। ये देखिए, अब इसके बीच में हमें एक बराबर में सीधी सिलाई चलाकर धागे को कट कर लेना है। अब जिस शेप में हमारे गले की कटिंग हुई है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला देंगे। तो ये देखिए, जैसा कि हमारा बकरम का कटिंग है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला देनी है। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करेंगे। ये देखिए, ऐसे हमें एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। सिलाई के बगल में कट करनी है, सिलाई के ऊपर नहीं। फिर कपड़े में हम ऐसे छोटे-छोटे कट कर लेंगे जिससे हमारा बाकरम आसानी से फोल्ड हो जाएगा। तो बाकरम को हम ऐसे फोल्ड करेंगे। अब इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हमें केवल इसे इस्त्री कर लेना है। इसके ऊपर अभी हमें सिलाई नहीं चलाना है। ये देखिए, आगे से हमारा डिज़ाइन ऐसा लगेगा। अब इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए हमने चौकोर शेप में कटा हुआ दो कपड़ा लिया। एक कपड़े में हम ऐसे छोटे-छोटे ढेर सारे कट कर लेंगे। अब फिंगर की मदद से कपड़े को रोलिंग करते हुए दूसरे कपड़े में लगाकर ऐसी पोतली वाली डिज़ाइन बनाएंगे। तो धागे की मदद से हमें पोतली को अच्छे से लॉक कर देना है। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। ऐसी हमें ढेर सारी डिज़ाइन बनाने के बाद अब हमें पोतली वाले डिज़ाइन को गले के डिज़ाइन में लगाना है। तो ये देखिए, गले के डिज़ाइन में हम पोतली वाले डिज़ाइन को यहाँ पर ऐसे लगाएंगे। थोड़ी-थोड़ी दूरी पे हमें पोतली वाले डिज़ाइन को ऐसे लगाना है। पास-पास ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ी-थोड़ी दूरी पे लगाना है आपको। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो इस तरीके से फ्रेंड आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। पोतली वाले डिज़ाइन को गले की डिज़ाइन में ऐड करने के बाद अब इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए अब जिस साइड में हमारा पोतली वाला मोती बना है बिल्कुल उसी साइड में हमें ऐसे सिलाई चला देनी है।
जिससे हमारा ये डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आपको सारे डिज़ाइन के ऊपर अच्छे से सिलाई चला देनी है, जिससे आपका डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए यहाँ से हम धागे को कट करेंगे। डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के बाद अब हमें एक और डिज़ाइन बनाना है, तो उसके लिए हमने एक छोटा सा कपड़ा लिया है। कपड़े को दोनों साइड से फोल्ड करके इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। अब हम इसे सीधा करेंगे तो फिंगर की मदद से आसानी से आप इसे ऐसे सीधा कर सकते हैं, लेकिन इसके कोने की साइड को सीधा करने के लिए कोई भी नोकीली चीज़ की सहायता से इसके कोने की साइड को अच्छे से सीधा कर लें। अब हम इस छोटे से बॉक्स के बीच में चूनट बनाएंगे, तो उसके लिए हमने मोती लिया है और सुई धागा लिया है। सुई धागा की मदद से बॉक्स के बीच में हम ऐसे चूनट बना लेंगे। ये देखिए, चूनट बनाने के बाद इसे अच्छे से लॉक कर लेना है। इसे लॉक करने के बाद अब हम इसमें मोती लगाएंगे, तो मोती को सुई के अंदर ऐसे डाल के चूनट के ऊपर लगा लेना है। अब हम पीछे की साइड से अच्छे से धागे को लॉक कर देंगे। सेम साइज का हमें ऐसी चार और डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। इस डिज़ाइन को हमें गले के डिज़ाइन में लगाना है, तो गले के डिज़ाइन में फ्रेंड हमें इस डिज़ाइन को यहाँ पर लगाना है। ये देखिए, ये जो हमने लंबी लाइन वाली डिज़ाइन बनाई है उसमें हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है सारे डिज़ाइन में। और गले के डिज़ाइन में आपको वाइट कलर का मोती ऐसे लगा देना है, जिससे आपका डिज़ाइन बहुत ही सुंदर।